Hello guys, welcome back to our channel again. I hope you all are doing well and staying safe. हम लोग कर रहे थे arihant gk by Manohar Pandey, जिसमें हमने इंडियन इकोनॉमी स्टार्ट किया है एंड आज है हमारा सेकेंड लेक्चर इंडियन इकोनॉमी का। सो आई होप आपने पहले वाला जो लेक्चर था, हमारी फर्स्ट वीडियो इससे पहले वो आपने देख ली होगी। एंड चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक जो है inclusive in development human development index, जिसमें हम पढ़ेंगे H D I. So H D I जो है was given by measure given by Pakistan Nobel Prize winner के द्वारा ये दिया गया था, uh, जो थे महबूब उल हक, ठीक है। सो जो लेवल है एच डी आई का, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का, वो इज़ मेजर्ड बाय किसके द्वारा मेजर किया गया था? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के द्वारा, यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट जो मेजर किया जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के द्वारा, और पब्लिश किया, किया गया था यूएनडीपी नाइनटीन नाइन्टी में, ठीक है। तीन डायमेंशंस थे इसके, life expectancy at birth, education index comprising means years of schooling and expected year of schooling, और फिर G N I per capita index. So उसके बाद में आता है आपका प्रोग्राम्स एंड मेजर्स। सो सबसे पहले इसमें आता है N R H M, national rural health mission, जो कि लॉन्च हुआ था सेकेंड अप्रैल 2005 में, ठीक है। आ, किस पर्पस के लिए? मेन इसका जो पर्पस था वो था रिड्यूस इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट और मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। उसके बाद में है आपका N U H M, national urban health mission, ये लॉन्च हुआ था 2013 में। जैसे कि ये जो एजुकेशन प्रोग्राम्स होते हैं जैसे Sarva Shiksha Abhiyan, mid day meal scheme, ये वाली स्कीम्स जो है वो लॉन्च की गई थी इसमें नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन में। और उसके बाद में आता है रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम जैसे कि मनरेगा और भारत निर्माण, ठीक है। फिर उसके बाद में आ जाता है पॉवर्टी। सो पॉवर्टी में हम पढ़ेंगे जो अर्स्टवाइल प्लानिंग कमीशन है एस्टिमेट पॉवर्टी, वो किस पे बेस्ड है? अ, उस डेटा पे जो कि कलेक्टेड किया जाता है एन एस एस ओ के द्वारा, यानी कि नेशनल सैंपल सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ठीक है। जो मेन रीज़न है रूरल पॉवर्टी के वो है कि एक तो पॉपुलेशन ग्रो कर रही है, ठीक है, कैपिटल की कमी, lack of capital, lack of alternate employment, आज के टाइम पे जैसे क्या है, नौकरियाँ बहुत कम है, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, तो अल्टरनेट एम्प्लॉयमेंट की कमी है, other than poor agriculture, illiteracy, lack of proper implementation of P D S. So जो मेन रीज़न है अर्बन पॉवर्टी की वो क्या है, एक तो है माइग्रेशन, रूरल एरिया से माइग्रेट हो जाते हैं लोग अर्बन की तरफ।
स्किल लेबर की कमी है, ठीक है, स्किल लेबर की कमी है, हाउसिंग फैसिलिटी फैसिलिटीज़ की कमी है, लिमिटेड जॉब अपॉर्चुनिटीज़ सिटीज़ में बहुत लिमिटेड हैं, जॉब वगैरह लेना आज जैसे आज के टाइम पे इम्पॉसिबल हो रहा है सबके लिए, है ना, बहुत कम जो है अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, अगर मिलती भी हैं तो फिर उसमें कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि नहीं मिल पाती हैं वैसे ही। सो नेक्स्ट है twenty four calories based on twenty four hundred calories यानी कि rural and twenty one hundred calorie calories यानी कि अर्बन पर मंथली, ठीक है, मंथली पर कैपिटा कंजप्शन एक्सपेंडिचर की rupees four fifty five rural and five forty urban. तो जो प्लानिंग कमीशन है ना, नीति आयोग एस्टिमेट करता है पॉवर्टी रेशियो को इंडिया में 2004 से 2005 तक का वो था twenty five seven point five percent और सुरेश तेंदुलकर कमेटी के अकॉर्डिंग जो था वो था thirty seven point two percent. उसके बाद में तेंदुलकर कमेटी जो है वो स्टिपुलेट करती है benchmark of daily per capita expenditure को, जो कि रुपीज़ ट्वेंटी सेवन से थर्टी थ्री तक का था रूरल का एंड अर्बन एरियाज़ का भी रिस्पेक्टिवली, यानी कि अगर रूरल का थर्टी सेवन था तो अर्बन का थर्टी थ्री था। उसके बाद में आते हैं हमारे socio economic programmes. So programmes के नाम दिए गए हैं और कौन से ईयर में लॉन्च हुआ था, जैसे ट्वेंटी पॉइंट प्रोग्राम 1975 में, इंदिरा आवास योजना 1985 में, जवाहर रोजगार योजना 1989 में, नेहरू रोजगार योजना 1989 में, फिर स्वर्ण जयंती शाह शहरी रोजगार योजना 1997 में, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2000 में, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 2000 में, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना 2001 में, भारत निर्माण 2005 में, Jawaharlal Nehru national urban renewal mission 2005 में, prime minister employment generation programme 2008 में, Mahatma Gandhi national rural employment programmes 2009 में, national rural livelihood mission NRLM जिसको बोलते हैं 2011 में, निर्मल भारत अभियान 2012 में, स्वच्छ भारत अभियान 2014 में। उसके बाद में आता है हमारा प्रधानमंत्री जन धन योजना 2015 में, अटल पेंशन योजना 2015 में, डिजिटल इंडिया प्रोग्राम 2015 में, नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन 2015 में, HRIDAY heritage city development and augmentation Yojana 2015 में, smart city mission 2015, AMRUT Atal mission of rejuvenation and urban transformation 2015, Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana 2015, Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana 2015, Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana 2015, startup and startup Yojana 2016, Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana 2016, फिर उजाला योजना 2016, Swayam study webs of active learning of young aspiring minds 2016। उसके बाद में आता है आपका प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना 2016, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना 2017, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना 2017, प्रधानमंत्री शहाद बिजली हर घर योजना 2017 एंड राष्ट्रीय वयोश्री योजना 2017। उसके बाद में सौभाग्य योजना 2017, उड़ान स्कीम 2017, आयुष्मान भारत 2018, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि 2019, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना 2019, फिर स्वामित्व स्कीम 2020, 2020 में, ठीक है, one nation one card scheme 2020, घर तक फाइबर स्कीम 2020, पीएम स्वनिधि 2020, फिर आत्मनिर्भर भारत स्कीम 2020, किसान सर्वोदय योजना 2020, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 2020 एंड पीएम वाणी स्कीम 2020। उसके बाद में आता है अनएम्प्लॉयमेंट। तो अनएम्प्लॉयमेंट किसको बोलते हैं? जो जिसके लिए करने के लिए काम नहीं है, इन द सेंस कि अभी इकोनॉमी में अनएम्प्लॉयमेंट किसको बोलते हैं। तो ये जो सिचुएशन है अनएम्प्लॉयमेंट की, ये किसको रेफर की जाती है? जब एक पर्सन जो है is able and willing to work, वो काम करना चाहता है, वो काम करने की योग्य है at the prevailing wage rate, लेकिन वो वो अपॉर्चुनिटी को नहीं कर ले पा रहा है, ठीक है। मतलब एक पर्सन जो एबल है काम करने की योग्य है एंड विलिंगनेस है, उसकी will power भी है काम करने की, ले किसके किस किसके बीच बेस पे प्रिवेलिंग वेज रेट, यानी कि उसको तनख्वाह मिले, पैसे मिले, लेकिन वो उस अपॉर्चुनिटी को नहीं ले पा रहा है, उसको बोलते हैं unemployment. So estimation of unemployment क्या रहा है, क्या एस्टिमेशन है 1973 से लेकर के जो रिकमेंडेशन के बेस पे है, जैसे बी भगवती कमेटी है, इनके तीन एस्टिमेट्स थे अनएम्प्लॉयमेंट को लेकर के, जो कि बाय प्लानिंग कमीशन के द्वारा निकाले गए। जैसे फर्स्ट आ गया usual principal status, person who remain unemployment for a major part of the year, ठीक है। उसके बाद में करंट वीकली स्टेटस, वो लोग जो did not find even an hour of work in a week preceding the date of survey. एक तो वो कि जिसको मेजर मतलब साल के ज़्यादातर टाइम में उसको जॉब नहीं, उस करने के लिए कुछ नहीं मिलता है। दूसरा कि एक वीक में कुछ आवर्स भी वो काम नहीं कर रहा है। थर्ड करंट डेली स्टेटस, जो कि काम नहीं ढूंढ पा रहा है, नहीं कर पा रहा है even for one hour in a day, एक दिन में एक घंटा भी।
उसके बाद में नेक्स्ट आता है women empowerment and children development, child development. So कुछ प्रोग्राम्स थे और कौन से ईयर में निकले हैं वो पढ़ेंगे। जैसे मिड डे मील स्कीम 1995 से स्टार्ट थी, ठीक है। फिर स्वाधार 1995 से, Swayam Siddha 2001, SSA 2001, support to training and employment programme for women step 2003 to 4, और फिर उज-, अ, उज्ज्वला 2007, Dhanlaxmi 2008, integrated child protection scheme 2009 to 10, Sabal scheme 2010, national mission for empowerment of women 2010। उसके बाद में आता है बाल बंधु स्कीम 2011, नई रोशनी 2012, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 2015, पीएम, अ, उज्ज्वला योजना 2016, पी, अ, पीएम मातृ वंदना योजना 2017 एंड सुपोषित माँ अभियान 2020। उसके बाद में आता है एग्रीकल्चर। सो एग्रीकल्चर ये एक मेन स्टे है इंडिया इकोनॉमी का, मतलब जिस पे हमारी इंडियन इकोनॉमी बेस्ड है बोल सकते हैं। ये इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन है हमारे जीडीपी का, नेशनल इनकम, एम्प्लॉयमेंट का, ट्रेड का, इंडस्ट्री का। तो जो ग्रीन रेवोल्यूशन है वो एसोसिएट किया जाता है use of H Y V S, यानी कि high yielding variety seeds, chemicals, fertilisers, ठीक है, नई नई टेक्नोलॉजी जो रिवोल्यूशनरी रिजल्ट को लीड करती है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में। Doctor M S Swaminathan has been called the father of green revolution in India. Green revolution of India, uh, में जो है इसके फादर किसको बोला जाता है? एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। Major agriculture revolution blue fish production के लिए, गोल्डन फाइबर जूट के लिए, पिंक अनियन के लिए, रेड मीट के लिए, वाइट मिल्क के लिए और येलो ऑयल सीड्स के लिए, ठीक है। उसके बाद में ट्राई कलर रेवोल्यूशन आता है। ट्राई कलर रेवोल्यूशन में तीन कंपोनेंट्स होते हैं। सैफरन रेवोल्यूशन जो कि सोलर एनर्जी को डिनोट करता है, वाइट रेवोल्यूशन कैटल वेलफेयर और ब्लू रेवोल्यूशन फिशरमैन वेलफेयर, ठीक है। सो उसके बाद में आता है हमारा industries. So industry policies, industrial policy जो है लॉन्च हुई थी 1948, 56, 77, 80 एंड 1991 में, ठीक है। इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1956 को जो है इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बोला जाता है। इसमें पब्लिक सेक्टर स्ट्रेटेजी एज बताई गई थी। इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1991 जो है ओपन हुई, ओपन अप द इकोनॉमिक, जिसने इकोनॉमिक को ओपन किया। इट्स मेन एम क्या थे? To end licence permit Raj, to integrate Indian economy with the outer world, to remove restrictions on FDI and to reform public sectors. तो ये थे इसकी पॉलिसीज़। उसके बाद में हमारा आता है पब्लिक सेक्टर्स, एंटरप्राइजेस एंड आगे के कुछ टॉपिक्स और हैं। सो आज की वीडियो को हम इतना ही रखते हैं, बाकी वाला करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको इसके रिलेटेड कुछ भी पूछना हो, कोई डाउट हो या कुछ मेरे को एक्स्ट्रा बताना हो या मुझे कहीं पे करेक्ट करना हो अगर मैंने कुछ गलत बोला हो, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम हैंडल पे डीएम कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल जो है वो इसी, आ, नाम से है, Edu Adda by Tania.
सो, आप ज़रूर कमेंट करके बताना and thanks for watching my video.